संपूर्ण राष्ट्र को शनि अमावस्या की हार्दिक शुभकामनाएं। 4 दिसंबर 2021 शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। राष्ट्रवासियों, मेरे आराध्य का अद्भुत दिन है 4 दिसंबर 2021 शनि अमावस्या महोत्सव। श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। अद्भुत मेरे आराध्य का ये दिव्य स्थान है। खाली दर्शन करने से आपका जीवन खुशियों से भरेगा। दिल्ली और एनसीआर के सभी लोगों को सादर आमंत्रित करता हूं शनिधाम में शनि अमावस्या के पावन पर्व पर। मित्रों और साथियों, कोरोना भले ही कम हुआ है, लेकिन prevention better than cure. Mask जरूर रखें, दूरी जरूर रखें, मर्यादाओं का पालन करें। नमन नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय मित्रों और साथियों, जीवन में विश्वास बहुत बड़ी पूंजी है। इस संसार में विश्वास से बड़ी पूंजी कोई हो नहीं सकती, लेकिन विश्वास कच्चे धागे की तरह होता है, जो टूट जाता है तो कभी नहीं जुड़ता, और जुड़ता भी है तो उसमें गांठ पड़ जाती। प्रेम और विश्वास अपने आप में बड़े अद्भुत है, और जहां विश्वास है वहां प्रेम है, और जहां प्रेम है वहीं विश्वास है। इस बात पर जरा ध्यान करिएगा। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, बात करते हैं रविवार 14 नवंबर 2021 के राशिफल और पंचांग की। कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी, विक्रम संवत 2078, कार्तिक मास की 29 प्रविष्टि, सक्षम 1943, कार्तिक 23, तदनुसार रविवार 14 नवंबर 2021, सूर्योदयकालीन तिथि एकादशी, तिथि का समाप्ति काल 15 नवंबर 2021 सुबह छह बजकर उनचालीस मिनट। सूर्यकालीन योग हर्षण योग, योग का समाप्ति काल 15 नवंबर रात्रि एक बजकर चवालीस मिनट पर। सूर्यकालीन करण वणिज करण, करण का समाप्ति काल शाम छह बजकर नौ मिनट पर, अगला करण वृष्टि लगेगा। सूर्योदयकालीन नक्षत्र पूर्व भाद्रपद नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी बृहस्पति है, नक्षत्र की जो समाप्ति काल है वो शाम चार बजकर इकतीस मिनट, और अगला जो नक्षत्र होगा उत्तर भाद्रपद और नक्षत्र स्वामी शनि है। तो आज जो चंद्रमा है वो पूर्व भाद्रपद नक्षत्र और उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में संचरण करेंगे। चंद्रमा कुंभ राशि में है और आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातःकालीन लगन तुला लगन, लगन में सूर्य मंगल और बुध, चंद्रमा कुंभ राशि, बृहस्पति और शनिदेव मकर राशि, शुक्र धनु राशि, राहु वृषभ राशि और केतु वृश्चिक राशि। यह है ग्रहों का योगायोग और इसी आधार पर 14 नवंबर 2021 का मैंने राशिफल तैयार किया है। आज का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट लेकर दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट रहेगा, अवधि तैतालीस मिनट तक है। और ये तैतालीस मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक आपको लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करिए और ये अभिजीत मुहूर्त देवताओं और भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। लाभ का चौगड़िया आज सुबह नौ बजकर चौबीस मिनट से लेकर सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। अमृत का चौगड़िया सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट लेकर दोपहर बारह बजकर पांच मिनट तक। शुभ का चौगड़िया दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। आज का राहु काल शाम साढ़े चार बजे लेकर छह बजे तक और राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी मर्जी आपकी है। बात करते हैं आज की यात्रा की। पश्चिम दिशा की यात्रा कारोबार की दृष्टिकोण से ठीक रहेगी और आज के दिन मीठ पान दबाते हुए यात्रा पे निकले तो यात्रा में कष्ट कम आएगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, समय साधन परिस्थितियों में बहुत बदलाव हो गया। आप किसी भी दिशा में यात्रा पर निकले, लेकिन जब आप घर से बाहर निकले यात्रा के लिए तो सात कदम पश्चिम दिशा की ओर जाएं। इष्ट देवता, कुल देवता और पितृ देवता का ध्यान करें। मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न ले और जहां भी जाना है जाएं, यात्रा में कष्ट कम आएगा। नमन। एकादशी है भाई, चौदह नवंबर आज एकादशी का दिन है। रविवार चौदह नवंबर शाम चार बजकर इकतीस मिनट से लेकर रात्रि तीस बजकर तैंतालीस मिनट तक सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा। नामकरण संस्कार के लिए शाम चार बजकर इकतीस मिनट का टाइम अच्छा माना गया है। नमन। अब बात उनकी करते जिनका आज जन्मदिन है, फिर शादी की सालगिरह है। चौदह नवंबर आपका जन्मदिन, फिर शादी की सालगिरह, तो daati maharaj की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। चौदह नवंबर तो जोड़िए एक और चार पांच हुए और पांच मूलांक का स्वामी बुध है, तो मूलांक पांच पर हमेशा का बुध का आधिपत्य रहता है। तो आप बहुत साहसी उत्साही व्यक्ति हैं, आप में कार्य करने की अपूर्व ऊर्जा शक्ति है, आप घूमने फिरने के शौकीन व्यक्ति है, आप एक जगह पर टिक कर रहना आपको पसंद नहीं है, परिवर्तन आपको पसंद है। एक से अधिक भाषाओं का ज्ञान, बहुमुखी प्रतिभा की धनी, बहुत अच्छे मनोवैज्ञानिक, दूसरों को अपनी ओर आकर्षित करने की शक्ति आप में, और आप एक अच्छे कलाकार भी हैं और दूसरों को प्रसन्न रखने में आप माहिर हैं। हाँ, आपकी कुछ कमियां जिन पर आपको ध्यान देना है। आप नित्य नई चीजों की ओर आकर्षित हो जाते हैं, जिसके कारण आपके पारिवारिक और कारोबार में हमेशा नुकसान उठाना पड़ता है। आप बहुत भावुक व्यक्ति है, हर किसी से जुड़ जाते हैं, जिसका खामियाजा आपको जीवन में उठाना पड़ता है। आपके निजी जीवन में हमेशा उठापटक रहती है। आप अपने स्वभाव में चिड़चिड़ापन और गुस्से से बचना चाहिए। आवश्यकता से अधिक कार्य करना आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक रहेगा। जीवन में किसी ने भी आपसे कहा कि आपका बुध अनुकूल नहीं है, माँ भगवती दुर्गा की आराधना करें। माँ भगवती की आराधना करने से जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा। हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए और सिद्ध कुंजी का स्त्रोत, दुर्गा कवच, अर्गला स्त्रोत, इसका पाठ करना आपके लिए बड़ा शुभ और बड़ा ही कल्याणकारी रहेगा। बात करते हैं ज्योतिषीय सूत्रों की। मैं आज अस्त ग्रहों की बात करूंगा कि किस डिग्री पे कौन सा ग्रह अस्त हो जाता है।
कोई भी ग्रह जब सूर्य के समीप आता है तब वो अस्त होता है। क्या कारण है? सूर्य के तेज के आगे सभी ग्रह निस्तेज हो जाते हैं। सूर्य की तीव्र और रोशनी दूसरे ग्रह के तेज को निष्प्रभावी कर देती है। वे ग्रह संबंधित जातक को अपना शुभ प्रभाव दे नहीं पाते। सबसे पहले मैं बात करूंगा चंद्र ग्रह की। चंद्रमा जब सूर्य से 12 डिग्री या उससे कम सूर्य के नजदीक आ जाता है तब चंद्रमा अस्त हो जाता है। मंगल सूर्य के 17 डिग्री के आसपास आएगा तो वो अस्त हो जाएगा। बुध 13 से 14 डिग्री के आसपास सूर्य के नजदीक होगा तो अस्त हो जाएगा। बृहस्पति ग्यारह डिग्री के आसपास सूर्य के आसपास रहेगा तो अस्त हो जाएगा। शुक्र 9 डिग्री के आसपास जब रहेगा सूर्य के नजदीक तो वो अस्त हो जाएगा। शनिदेव 15 डिग्री के आसपास यदि सूर्य के आसपास 15 डिग्री के आसपास है सूर्य के तो अस्त हो जाएगा शनिदेव। ये ग्रहों का अस्त होना, और जब ग्रह अस्त होता है तो वो अपने शुभ फल नहीं दे सकता और अशुभ फल भी नहीं दे सकता, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। नमो नारायण। अब बात करते हैं आपके राशिफल की, और ये राशिफल आपके नाम राशि आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। सबसे पहले मेष राशि, ग्यारहवें भाव में पूर्व भाद्रपद नक्षत्र और उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। समय मेष राशि वालों के लिए उत्तम है। निजी इच्छाओं की पूर्ति होगी। यदि आप बेरोजगार तो रोजगार मिलेगा, नौकरी में तो उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। नए व्यवसायिक अनुबंध और लाभदायक कारोबारी यात्राओं का योग भी है। घर में शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे और उत्साह और उमंग रहे और धन की प्राप्ति होगी। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के दृष्टिकोण से आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, परिवार का साथ मिलेगा, शिक्षा में आ रही बाधाओं से छुटकारा मिलेगा और उच्च शिक्षा के क्षेत्र में परिश्रम और मेहनत का पूर्ण फल प्राप्त होगा। क्या करें? पारिवारिक सदस्यों की आवश्यकताओं पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। क्या ना करें तो साझेदारों के साथ अनबन न हो, इस बात का ध्यान रखें। शुभ अंक सात है, शुभ रंग पीला है और भाग्य आपके पक्ष में 80% लाभ का संकेत दे रहा है। आज मेष राशि वालों बहुत शुभ रहेगा आपके लिए कि आप ऑरेंज कलर का तिकोना ध्वज हनुमान जी के मंदिर में अर्पित कर ले। ये अद्भुत है आज आपके लिए। नमन। और बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए चंद्रमा दसम भाव में संचरण कर रहा है और दसम भाव का चंद्रमा वृषभ राशि वालों के लिए शुभ और लाभ का संकेत दे रहा है। नौकरी में जो उठापटक है, जॉब को लेकर जो परेशानी है, काम को कामकाज को लेकर जो परेशानी है, दिक्कत है, रुकावट है, उसमें थोड़ी सी कमी आएगी। धन की प्राप्ति होगी, अधिकारी वर्ग का विश्वास और सहयोग प्राप्त होगा, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, इच्छित सफलता मिलेगी और दाम्पत्य सुख बढ़ेगा। आप विद्यार्थी हैं तो आज आपका मनोबल ऊंचा रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी परेशानी से छुटकारा मिलेगा। कॉलेज, स्कूल, यूनिवर्सिटी में आ रही बाधाओं और परेशानी से छुटकारा मिलेगा और परीक्षा परिणाम अच्छे रहेंगे। क्या करें?
अनुकूल अवसर है, अपनों को साथ लीजिए और इसका लाभ उठाइए। क्या ना करें, व्यर्थ का तनाव और चिंता अपने ऊपर हावी नहीं होने दीजिए। शुभ अंक आपके लिए आठ है, शुभ रंग भूरा है और भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और वृषभ राशि वालों, आज चींटियों को बूरा डालना आपके लिए, शक्कर बूरा डालना आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों, नवम भाव में चंद्रमा का संचरण है और चंद्रमा का संचरण पूर्व भाद्र नक्षत्र और उत्तरा भाद्र नक्षत्र में है। समय इस बात का संकेत दे रहा है कि थोड़ा सा मध्यम है। परिवार हो, नौकरी हो, व्यवसाय हो, कहीं पर भी संयम और धैर्य से निर्णय लीजिए। जल्दबाजी में कोई निर्णय लेंगे तो नुकसान हो जाए। वैसे नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही है कि आज संत सानिध्य का अवसर मिलेगा, आध्यात्मिक रुझान बढ़ेगा, सकारात्मक सोच रहेगी, कामों में रुचि रहेगी और जिस तरह के घरे योगायोग है, धन संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ कामकाज में भी आज अनुकूलता रहेगी। बौद्धिक कार्य में आप सफलता करेंगे, धार्मिक रुझान अच्छा रहेगा, संतान की शिक्षा और दीक्षा को लेकर आप संतुष्ट रहेंगे और जो चिंताएं थी, जो परेशानी थी, उसमें कम आई, कमी आएगी। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से समय पूर्ण लाभ का संकेत दे रहा है। क्या करें, कोई भी कार्य पारिवारिक रजामंदी से करें, क्या ना करें, स्वजनों से बैर भाव नहीं बढ़ाइए। शुभ अंक तीन है, शुभ रंग पीला है। आज भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। आज मिथुन राशि वालों श्रद्धानुसार साबुत मूंग गरीब निर्धन जरूरतमंद महिला को दान में देंगे तो आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों, अष्टम भाव में चंद्रमा है और अष्टम भाव में चंद्रमा पूर्व भाद्रपद नक्षत्र और उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में संचरण कर रहा है। सितारे परेशानी का संकेत दे रहे हैं। वाणी पर संयम रखें, अनावश्यक क्रोध नहीं करें, विवादी सौदों से दूर रहें, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लें, बिना सोचे समझे किसी की मध्यस्थता नहीं करें, अनावश्यक कार्यों से, अनैतिक कार्यों से दूर रहें, पारिवारिक जिम्मेदारियों के प्रति थोड़ा सा ध्यान दें, वाद विवाद को अपने ऊपर हावी नहीं होने दें, खर्चों पर अंकुश रखें और घरेलू आवश्यकताओं की पूर्ति करना कठिन होगा, इसलिए थोड़ा सा परिश्रम और मेहनत भी करें। विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में सावधानी का संकेत नजर आ रहा है, परेशानी हो सकती है, लापरवाही नहीं। क्या करें, पारिवारिक संबंधों को लेकर थोड़ा सा सचेत रहिए। क्या ना करें, लंबी यात्रा वाहन चलाकर नहीं करें। शुभ अंक दो है, शुभ रंग नीला है। भाग्य मात्र आपके पक्ष में पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है, लापरवाही नुकसान दे सकती है। और आज कर्क राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत गाय, देसी गाय के दूध में एक चुटकी काले तिल मिलाई और ओम नमः शिवाय या शिव गायत्री का जाप करते भगवान शिव के शिवलिंग पर अभिषेक करना कष्ट कम आएगा। नमनन। और बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों सप्तम भाव में चंद्रमा का संचरण है। उत्तर भाद्रपद नक्षत्र और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण लाभ का संकेत दे रहा है। ग्रह गोचर शुभ है, भाग्य आपके पक्ष में करवट ले रहा है और मनोकामना पूर्ण होगी और शास्त्र और पुरुषार्थ बढ़ेगा। सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी और नौकरी में उन्नति का अवसर मिलेगा, धन लाभ होगा। भाई बंधु का सहयोग अच्छा रहेगा, भेंट और उपहार की प्राप्ति होगी, पार्टनरशिप में सफलता मिलेगी और जीवन साथी के साथ आमोद और प्रमोद में समय व्यतीत होगा। विद्यार्थियों के लिए नक्षत्र गणना अच्छा संकेत दे रही, मन संतुष्ट रहेगा, तनाव से मुक्ति मिलेगी, स्वास्थ्य ठीक रहेगा, अभिभावकों और शिक्षकों का पूर्ण साथ मिलेगा और एजुकेशन के क्षेत्र में आज जिस तरह के घर योगायोग है, पूर्ण सफलता और लाभ का संकेत नजर आ रहा है। क्या करें? कारोबारी यात्राओं के लिए आज का दिन शुभ जरूर है, लेकिन पारिवारिक रजामंदी से। क्या ना करें, बेवजह कार्य में फिर बदलने के लिए। शुभ अंक सात है, शुभ रंग बैंगनी है और भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। सूर्य को आज मजबूत करने के लिए तांबे के लोटे में जल, थोड़ा सा लाल चंदन, गुलाब के थोड़े से फूल और भगवान सूर्य का ध्यान करते हुए उगते हुए सूर्य को, जब सूर्य उग रहा हो, निकल रहा हो, उदय हो रहा हो, उस समय ओम घृणी सूर्याय आदित्याय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए जल अर्पित करिएगा, बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि की छठे भाव में चंद्रमा का संचरण है और छठे भाव में चंद्रमा का संचरण लाभ, सफलता और खुशी का संकेत दे रहा है। समय शुभ है और अनुकूल है। आपके काम करने के तरीके के, आप चार, आपके व्यवहार, आपके आचार और आपके व्यवहार और आपकी कार्यशैली आज आपको कार्यों में सफलता दिलाए। आप गौरवान्वित महसूस करेंगे। शुभ और सौभाग्य और पराक्रम में वृद्धि होगी। शत्रु अपने मंसूबे में नाकाम होगा। वरिष्ठ अधिकारियों और स्वजनों के सहयोग से रुके हुए सारे काम बनेंगे और धन की प्राप्ति होगी। विद्यार्थियों के लिए भी आज शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में अच्छे परिणाम मिलने के संकेत मिल रहे हैं। विघ्न और बाधाओं से विद्यार्थियों से पीछा छूटेगा। मित्र मंडली सहयोगी रहेगी। अपने से बड़ों का पूर्ण सहयोग मिलेगा और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या करें? कुटुंब और परिजनों की समस्या पर ध्यान दीजिए। क्या ना करें, बिना सोचे समझे खर्चा ना करें। शुभ अंक पांच है, शुभ रंग हरा है। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। राज कन्या राशि वालों, हरे हरे पत्तियां, मतलब हरे रंग के जो पत्ते, जैसे पालक है जिसके चौड़े चौड़े पत्ते हो हरे रंग के, हरी हरी सब्जियां गाय को अपने हाथ से खिलाई। मूली के पत्ते हो गए, पालक हो गया, चौलाई, चौलाई नहीं होना चाहिए, पालक हो गया, मतलब हरी पत्तियां गाय को अपने हाथ से खिलाना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं तुला राशि की पंचम भाव में चंद्रमा का संचरण है और चंद्रमा आज उत्तर भाद्रपद और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में संचरण कर रहा है। गोचर इस बात का समय संकेत दे रहा है कि धन को लेकर, सामाजिक मान मर्यादाओं को लेकर, पारिवारिक सफलताओं को लेकर, जॉब को लेकर, संतान को लेकर आज आप भाग्यशाली रहेंगे। बस बुजुर्गों की सलाह पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए और अपने परिश्रम के पे ध्यान दीजिए, सफलता दामन चूमेगी। पढ़ाई में मन लगेगा, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, पारिवारिक वातावरण अच्छा रहेगा और परिवार के लोग पढ़ाई में आपके साथ खड़े रहेंगे। किसी सामाजिक कार्य करने का अवसर मिलेगा, समाज में आप अपने विचार भी रख पाएंगे, धन संबंधी मसले भी हल होंगे। विद्यार्थियों के लिए पूरा दिन आज शुभ से बीतेगा। पुनः याद दिला रहा हूं, बुजुर्गों की सलाह अनदेखा नहीं करें। क्या करें, कोई भी कार्य बुजुर्गों की सलाह से करें। क्या ना करें, स्वजनों से बैर भाव न रखें। शुभ अंक दो है, शुभ रंग गुलाबी और भाग्य आपकी पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। तुला राशि वालों आज के दिन श्रद्धानुसार दही गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों के चौथे भाव में पूर्व भाद्रपद और उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण परेशानी का संकेत दे रहा है। समय प्रतिकूल है। कार्यक्षेत्र में अव्यवस्था से मानसिक तनाव बढ़ेगा।
स्वजनों और कर्मचारियों का सहयोग नहीं मिलेगा, धन का अपव्यय, परेशानी बढ़ेगा और परिवार में किसी का स्वास्थ्य भी प्रभावित हो। आज के दिन बिना सोचे समझे पूंजी निवेश नहीं करें, नुकसान की संभावना है। क्या करें? सूझबूझ से कार्य करें। क्या ना करें? अपने कार्य में किसी को दखल अंदाजी नहीं करें। शुभ अंक एक है, शुभ रंग लाल है, भाग्य आपके पक्ष में मात्र 35% लाभ का संकेत दे रहा है, लापरवाही से बचिए। आज वृश्चिक राशि वालों, श्रद्धानुसार गुड़ गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में दीजिएगा, आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमनन। और बात करते हैं धनु राशि। तीसरे भाव में चंद्रमा का संचरण है और तीसरे भाव में चंद्रमा का संचरण धनु राशि वालों के लिए लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। ग्रह गोचर अनुकूल है, सितारे पूर्णता आपके पक्ष में करवट ले रहे हैं। साहसिक कार्य में सफलता हासिल करेंगे, नए व्यवसायिक अनुबंध लाभप्रद साबित होंगे, कार्य में सफलता और मनोवांछित फल की प्राप्ति होगी और गृहस्थ जीवन में सुखद वातावरण रहेगा और पास पड़ोस के संबंध सुधरेंगे, छोटे भाई बहनों का साथ मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए आज शिक्षा के क्षेत्र में विशेष रूप से खुशी का दिन है। परीक्षा परिणाम अच्छा रहेंगे, परिवार का वातावरण अच्छा रहेगा, पार्टी में कहीं जाने का मौका मिलेगा, घूमने फिरने का भी अवसर मिलेगा और अच्छा समय बीतेगा। क्या करें? उचित समय के लिए बहुत जरूरी है कि लाभ उठाना, और लाभ स्वार्थ की बात नहीं कह रहा हूं, कोई भी ऐसा काम जिसे पूरा करने में तकलीफ आ रही है, इस उचित क्योंकि गोचर ठीक है तो परिवार का साथ देकर काम को पूरा कीजिए। क्या ना करें, किसी का नाजायज फायदा उठाने का प्रयास नहीं करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग आपका पर्पल और भाग्य आपके पक्ष में 80% लाभ का संकेत दे रहा है। धनुराशि वालों, आज के दिन श्रद्धानुसार चने की दाल किसी गरीब निर्धन व्यक्ति को दान में दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। नमन। बात करते हैं मकर राशि की। दूसरे भाव में चंद्रमा का संचरण है। पूर्व भाद्रपद और उत्तर भाद्रपद में दूसरे भाव में चंद्रमा का संचरण इस बात का संकेत दे रहा है कि काम तो बनेंगे, रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे, नौकरी में अनुकूलता आएगी, प्रशासनिक अफसर और राजनीतिक वर्चस्व बढ़ेगा, जिस तरह के घरे योगायोग है, धन की आवश्यकता पूर्ति होगी, पारिवारिक जिम्मेदारियां ठीक रहेगी, स्वजनों का सहयोग मिलेगा, लेकिन संतान के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा सावधानी और कार्य क्षेत्र में संयम से निर्णय लेंगे तो सफलता दामन चूमेंगे। विद्यार्थियों के लिए भी आप शिक्षा के क्षेत्र में सफलता के लिए थोड़ा परिश्रम करना पड़ेगा, लेकिन सफलता अवश्य मिलेगी। क्या करें? सचेत रहे स्वास्थ्य के प्रति। क्या ना करें? जमीन जायदाद के कार्य में आज पूंजी निवेश नहीं करेगा। शुभ अंक आठ है, शुभ रंग आज आपके लिए नीला और भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। मकर राशि वालों, आज के दिन श्रद्धानुसार श्रद्धानुसार देसी चने किसी निर्धन गरीब विधवा स्त्री को दान में देंगे तो आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि की। लगन भाव में चंद्रमा का संचरण और चंद्रमा का संचरण लगन भाव में उत्तर भाद्रपद और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में हो रहा है, तो आज कुंभ राशि वालों के लिए पौवारा पच्चीस भाग्य आपके पक्ष में करवट ले रहा है, उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, साझेदारी के कार्य में लाभ मिलेगा और जीवन साथी का पूर्ण सहयोग और लाभदायक कारोबारी यात्राओं का योग और मित्रों से विशेष सहयोग की प्राप्ति होगी। धन मिलेगा, नौकरी में अनुकूलता आएगी, सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा, प्रशासनिक अफसरों के लिए और राजनेताओं के लिए दिन बड़ा शुभ रहेगा और दाम्पत्य संबंधों में अनुकूलता अनुकूलता आएगी। क्या करें? कार्य के प्रति थोड़ा जिम्मेदार बने रहिए। क्या ना करें? धन का अनावश्यक व्यय नहीं करिए। शुभ अंक आपके लिए सात है, शुभ रंग नीला है और भाग्य आपके पक्ष में आज 75% लाभ का संकेत दे रहा है। कुंभ राशि वालों, आज के दिन श्रद्धानुसार तिल में बुरा मिलाई और चींटियों को डाल लीजिएगा, कष्ट कम मिलेगा। नमूना बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, बारहवें भाव में चंद्रमा का संचरण है और बारहवें भाव में चंद्रमा का संचरण परेशानी का संकेत दे रहा है, क्योंकि उत्तर भाद्रपद और पूर्व भाद्रपद में चंद्रमा का संचरण प्रतिकूलता से भरा रहेगा और अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर, क्योंकि आज इच्छित कार्य को पूर्ण करने में आपको परेशानी आएगी। मित्र और परिजन स्वार्थी सिद्ध होंगे। बहुत जरूरी है धैर्य, संयम और सावधानी से काम करें। स्थिति को पहचान कर स्वनिर्णय और त्वरित निर्णय में फर्क है। स्वनिर्णय ले लेकिन धैर्य से निर्णय ले, तब आपको थोड़ी सी राहत मिलेगी। व्यर्थ के तर्क और वितर्क से अपना आप का सम-, समय नष्ट नहीं करें। विवादों से दूर रहे, खान पान के प्रति थोड़ा सचेत रहे, कानूनी मसलों में हाथ नहीं डाले और संभव हो तो आज लंबी यात्रा स्वयं वाहन चलाकर नहीं करें। विद्यार्थियों के लिए भी गोचर सावधानी का संकेत दे रहा है। क्या करें? वातावरण को अनुकूल बनाने के लिए थोड़ी सी वाणी में मिठास रखिएगा। क्या ना करें, अनावश्यक बिना सोचे समझे क्रोध नहीं करिएगा। नमो नारायण। शुभ अंक तीन है, शुभ रंग पीला है। भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, आज अपने माथे पर केसर का तिलक लगाइए और अपने इष्ट देवता को भी केसर का तिलक लगाना शुभ रहेगा। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। पुनः मेरा निवेदन, मैंने अपने विचार रखे हैं, अपना आंकलन रखा है, अपना रुझान रखा है ग्रह नक्षत्रों के आधार पर। मानो न मानो आपकी मर्जी, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका आप ही का रहेगा। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई है तो क्षमा प्रार्थना। सवालों पे आता हूं कि जो व्हाट्सएप पे आप मैसेज भेजते उनका जवाब यह है कि ये आकाश है और श्रीनगर से, और आकाश जी का कहना है कि अचानक धन की हानि हो जाती है, कैसे करें? धन हानि नहीं हो उसके लिए क्या करें? मित्रों, आज रविवार का दिन, किसी को भी कारोबार में अचानक धन की हानि हो रही हो तो आज के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत इक्कीस गोमती चक्र लाल धागे में लपेट कर मुख्य द्वार पर लटका दीजिए, बंधन बार की तरह। इक्कीस गोमती चक्र लीजिए, छेद, ठीक है, और लाल धागे में पहले तो उसको किसी कपड़े में बांध दीजिए, कपड़े को लाल धागे से बांध दीजिए और मुख्य द्वार पे ये पोटली लटका दीजिए। अवश्य आपकी परेशानी से छुटकारा मिलेगा। ये करके देखिए, हर इक्कीस दिन के बाद पहले वाले गोमती चक्र प्रवाह कर दीजिए और दूसरे वाले धागे, लेकिन रविवार होना चाहिए, इस बात का भी ध्यान रखिए। जब भी ये गोमती चक्र लटकाए रविवार होना चाहिए। नमूना है। ये छगन जी है और मध्य प्रदेश से है और भोपाल से है, और इन्होंने सवाल किया कि श्वास की तकलीफ रहती है, क्या करें, दमा की शिकायत है। भाई तुरंत आयुर्वेद या चिकित्सा का सहारा लेना बहुत, क्योंकि आयुर्वेद इस बीमारी का अच्छा इलाज है। तब भी यदि अचानक दमा का दौरा पड़ता है, श्वास का दौरा पड़ता है, तो सरसों के तेल में चुटकी भर सेंधा नमक मिलाइए और धीरे धीरे आप मालिश करिए। खांसी और दमे में इससे बहुत राहत मिलती। थोड़ा सा प्राणायाम, भस्त्रिका प्राणायाम, कपालभाति प्राणायाम, अनुलोम विलोम थोड़ा थोड़ा करना शुरू करिए, राहत जरूर मिलेगी। नमो नारायण। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण, नमो नारायण। संपूर्ण राष्ट्र को शनि अमावस्या की हार्दिक शुभकामनाएं। 4 दिसंबर 2021 शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। राष्ट्रवासियों, मेरी आराध्य का अद्भुत दिन है 4 दिसंबर 2021 शनि अमावस्या महोत्सव। श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। अद्भुत मेरी आराध्य का ये दिव्य स्थान है। खाली दर्शन करने से आपका जीवन खुशियों से भरेगा। दिल्ली और एनसीआर के सभी लोगों को सादर आमंत्रित करता हूं शनिधाम में शनि अमावस्या के पावन पर्व। मित्रों और साथियों, कोरोना भले ही कम हुआ है, लेकिन prevention better than cure. Mask जरूर रखें, दूरी जरूर रखें, मर्यादाओं का पालन करें। नमन। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं।